बिहारी मालपुआ विदाउट चाशनी आज हम यही रेसिपी शेयर करेंगे। ये जो malpua है ना, इसके बिना तो हमारी जो होली है बिल्कुल अधूरी है। बिहार के हर घर में बनता है और ख़ास तौर पे होली वाले दिन। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए एक बर्तन में एक कप ले लेंगे हम मैदा और इसी मैदे में हम डालेंगे एक कप गेहूं का आटा। मैं यहाँ पे मैदा और आटा, गेहूं का आटा दोनों मिक्स करके बना रही हूँ। आप चाहें तो केवल गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं इसे और केवल मैदे से भी बना सकते हैं। अब ये जो मैदा और गेहूं का आटा है ना, इसमें हम डालेंगे केला। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि इसे साइड में रखेंगे और केले को हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। तो एक मिक्सर जार लेंगे और यहाँ पे दो पका हुआ केला ले लेंगे। बिना केला डाले भी आप बना सकते हैं, पर केला डाल करके बनाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा खाने में ये malpua. केले को छील करके इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके एक मिक्सर जार में डालेंगे। तो दो कप मैदा गेहूं के आटे के लिए हम दो केले का इस्तेमाल करेंगे। इसमें एक चौथाई कप डाल देंगे सूजी। सूजी और ये जो केला है ना, इन दोनों को अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे, इसे पीस लेंगे। तो सूजी और केला दोनों ही अच्छे से पीस चुका है, बढ़िया सा पेस्ट बन गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। आप चाहें तो अगर नहीं पीसना चाहते हैं तो फिर आप केले को अच्छे से मैश करके भी आप इसमें डाल सकते हैं और सूजी को ऐसे ही डाल सकते हैं इसमें। पर पेस्ट बना करके डालेंगे तो और भी बढ़िया पुआ बन करके तैयार होगा। और अब क्या करेंगे कि इसमें अब हम डालेंगे चीनी। तो तीन चौथाई कप यहाँ पे चीनी है। टेस्ट के हिसाब से जितना मीठा आप बनाना चाहते हैं पुआ, उसी हिसाब से चीनी डालिएगा। एक चौथाई कप हम इसमें डालेंगे नारियल का बुरादा, अगर है तो ज़रूर डालें। दो से तीन हरी इलायची डालेंगे क्रश किया हुआ, और यहाँ पे रूम टेम्परेचर पे दूध डालेंगे इसमें। एक कप दूध का इस्तेमाल किया है मैंने। अच्छी तरह से इसे मिलाएंगे। आप चाहे तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। इसमें होली वाले दिन हमारे यहाँ गड़ी यानी कि सूखा नारियल और छुहाड़ा किशमिश डाला जाता है इसमें। मैंने नहीं डाला है, आप चाहें तो कोई भी ड्राई फ्रूट्स आप इसमें छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके डाल सकते हैं। बर्तन थोड़ा छोटा हो गया था इसलिए मैंने इसे दूसरे बर्तन में डाल लिया है और अब इसे हम अच्छी तरह से मिलाएंगे। टोटल एक कप मैंने इसमें दूध डाला है। दूध डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो जितना ज़रूरत होगा उसी हिसाब से हम पानी डालेंगे और मालपुए के लिए बढ़िया सा घोल बनाकर तैयार करेंगे। अच्छी तरह से इसे मिलाएंगे। घोल आपका जो है ना बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए।
पानी जो है ना थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें डालेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने और अच्छी तरह से इसे मिलाएंगे। इस घोल को हम पाँच से सात मिनट के लिए फेंटेंगे, क्योंकि जितना अच्छे से घोल को फेंटेंगे ना पुआ जो है उतना ही बढ़िया बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पे घोल जो है बिल्कुल रेडी है, ऐसा ही घोल चाहिए हमें। अब इस घोल को हम रखेंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए ताकि अच्छे से सेट हो जाए। पंद्रह मिनट के बाद एक पैन में तेल गरम करेंगे और इस तेल में अब हम घोल डालेंगे एक करछी। एक जगह पे डालना है और आराम से डालेंगे। जब दो मिनट ये फ्राई हो जाएगा उसके बाद हम इसे पलट देंगे। आंच को मीडियम रखेंगे और मीडियम आंच पे ही हम इसे फ्राई करेंगे। malpua फ्राई करने के लिए आप चौड़े पेंदी के बर्तन का ही इस्तेमाल कीजिएगा। इससे क्या होगा ना कि malpua जो है वो पतला पतला बनेगा, साथ ही एक बार में आप बहुत सारा malpua बना लेंगे। अगर गहरी कढ़ाई का इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर एक बार में आप एक ही पुआ बना पाएंगे, जिससे कि समय ज़्यादा लगेगा। और इस तरह के बर्तन का इस्तेमाल करेंगे तो जल्दी जल्दी और फटाफट आप malpua बना पाएंगे। यहाँ पे पैन में अभी जगह है तो हम एक करछी घोल और डाल देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो malpua है बहुत अच्छे से फूल रहा है। पलट पलट कर ब्राउन कलर आने तक हमें इसे फ्राई करना है और आंच को मीडियम ही रखना है।
यहाँ पे एक malpua अच्छे से फ्राई हो चुका है तो अब इसे हम निकाल लेंगे और बाकी जो घोल है ना उससे हम इसी प्रकार से पुआ बना करके तैयार करेंगे।
तो जो करछी है ना, एक एक करछी ही घोल डालेंगे और एक जगह पे डालेंगे। बिल्कुल भी आपको घोल डालते समय जो करछी है ना उसे हिलाना नहीं है, घुमाना नहीं है कहीं भी, नहीं तो फिर जो malpua है ना वो फूलेगा नहीं और उसमें क्रैक आ जाएगा। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया फूल रहा है ये। तो यहाँ पे कुछ मालपुए को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है और बाकी जो घोल है ना उसे हम बाद में बनाएंगे। आप देख सकते हैं दिखने में ये कितना बढ़िया लग रहा है। इस तरीके से आप इस होली में ये malpua ज़रूर ट्राई करें। अब ये जो malpua है ना, आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट बना है, कितना पतला पतला बन करके तैयार हुआ है। अगर आप चाशनी वाला malpua बनाना चाहते हैं तो बस चीनी का चाशनी बना करके उसमें ये malpua डाल दें, फिर चाशनी वाला malpua बन करके तैयार हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप ये जो पुआ है अंदर से कितना बढ़िया से फ्राई हुआ है। तो इस प्रकार से आप भी इस होली ये malpua बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आप सबको बहुत पसंद आएगा। वीडियो अच्छी लगे, पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं मेरे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।